मेरे प्यारे देश वासियों, आतमंदिर्भर भारत की एहम प्रात्पिकता, आतमंदिर्भर कर्शी और आतमंदिर्भर किसान और इसको हम कभी मी नजर अंदाज नहीं कर सकते हैं। किसान को पिछले दिनों हमने देखा है एक के बाद एक रिफॉर्म आज आदे की इतने सालों के बात किये गए हैं किसान को तमाम बंधनों से मुक्त करना हो वो काम अबने कर दिया अब सोच नहीं सके होंगे हमारे देश पैंप अगर साबुन बनाते हैं हिंदूस्तान के अब चीनी बेच सकते हैं लेकिन मेरा किसान बहुत लोगों को पता नहीं होगा मेरे देश का किसान जो उत्पादन करता था न वो अपनी मर्जी से बेच सकता था न अपनी मर्जी से जहां बेचना चाहता था वहां बेच सकता था उसके लिए जो दाइरा तैक किया था वहीं खत पकर दिया है अब हिंदुस्तान का किसान उस आज़ादी की सास को ले पाएगा ताकि वो हिंदुस्तान के किसी में भी दुनिया के किसी भी कौने में अपना माल बेचना चाहता है वो अपने टम्स पर बेच पाएगा इस बात को हमेगा हमने किसान की आए को बढ़ाने के है अनेक वेहिकल पिक चीजों को भी बल दिया है उसके किसानी में इंपुट कॉस कैसे कम हो सोलार पंप उसको डीजल पंप से मुक्ति कैसे दिला दे अन्य जाता उर्जादाता कैसे बने मदुमक्षी पालन हो फिसरीज हो पॉल्ट्री हो ऐसे अनेक चीजे उसके साथ जुर आए ताकि उसकी आई दो गुना हो जाए उस दिशा में हम लगातार काम कर रहें आज समय के मांगे हमारा कृषिक शेत्र आधुनिक बने मुल्ले वृद्धी हो वैल्वियरेशन हो फुड प्रोसेसिंग हो पैकेजिंग की ववस्ता हो उसको समानने की ववस्ता हो और इसलि सेक्टर के लिए भारत की सरकार ने आवंटिज किये हैं और इंफा सेक्टर जो किसानों की बलाई के लिए होगा और इसके कारण किसान अपना मुल्य भी प्राप्त कर सेगा दुनिया के बाजार में बेज भी पाएगा विश्व बाजार में उसकी पहुंच बढ़ेगी गाउं के अंदर एक जाल बनाई जाएगी और उसके कारण उसके साथ साथ किसानों के लिए जो नई एफ पी ओ हमने बनाने का किसान उत्पादक संग बनाने का जो हमने कोशिस की हैं वो अपने आप में एक बहुत बड़ा एकॉनोमिकल एमपाउर्मेंट का काम करेगा आज उसको एक साल हो रहा है मैं आज गर्व से कह सकता हूं कि जो हमने सपना लिया है कि पीने का शुद्ध जल नल से जल हमारे देश स्वास्यों को मिलना चाहिए स्वास्त की समस्याओं का समाधान भी शुद्ध पीने के जल से जुड़ा हुआ होता है आर्थे ववस्ता मे युजे भी उसका बहूत बड़ा योगदार होता है और उसको लेकर कैब जल जिवन मिशन शुरू किया आज मुझे संतोच है कि प्रती दीन हम एक लाग से जादा घरों में हर दिन एक लाग से जादा घरों में जल पहुंचा रहे हैं, पाइप से जल पहुंचा रहे हैं औ और विशेश करके जंगलों में दूर दूर रहने वाले हमारे आदिवाचियों के घरों तक ये पहुंचाने का काम बड़ा भ्यान चला है और मुझे खुशी है कि आज जल जिवन मिशन ने देश में एक तंदुरस परधा का माहूल बनाया है जिले जिले के बीच में तंदुरस परधा हो रही है लगर लगर के बीच में तंदुरस परधा हो रही है राज्य राज्य के बीच में तंदुरस परधा हो रही है हर किसी को लग रहा है कि प्रधान मंद्री का जल जिवन मिशन का जो सपना है उसको हम जल्दी से जल्दी अप झाल झाल